राकेश झुनझुनवाला की इन्वेस्टमेंट फिलॉसफी को ही दुनिया का आखिरी सत्य मानने वाले सुधीर भाई अभी भी हौसला बनाए हुए हैं। माने मार्केट की तेज गिरावट में भी उनका जज्बा बरकरार है। हाँ, ये बात दीगर है कि हर गिरावट में खरीदते खरीदते अब उनका बटुआ भी खाली हो गया है। दूसरी तरफ हैं अपने अधीर भाई। अधीर को ये बाजार का चक्कर समझ नहीं आता। क्रिप्टो और शेयर बाजार दोनों को एक ही तराजू पर रखते हैं अधीर भाई। बाजार उन्हें लालच का ऐसा अड्डा दिखता है जहां लोग अपना पैसा खुद डुबोते हैं। खैर, रूस यूक्रेन में जंग छिड़ी और दुनिया में मच गया हाहाकार। ऐसे ही माहौल में एक सुबह बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बाहर चाय की दुकान पर भिड़ गए अपने सुधीर और अधीर भाई। मार्केट की वैसे भी लंका लगी हुई है, सो अधीर भाई को मिल गया सुनहरा मौका। सोचा आज सुधीर को चारों खाने चित कर देता हूं।
और सुधीर, सुना है मार्केट में बड़ा माल बना रहे हो आजकल, क्या बात है?
हाँ हाँ, थोड़ा तुम भी मौज ले लो।
<laughs> कहाँ जा रहा है तुम्हारा ये बाजार?
अरे ज्यादा बनो नहीं, मार्केट भले ही गिर गया है लेकिन मेरे हौसले अभी बुलंद हैं, समझे?
मतलब पूरी तरह से बर्बाद होकर ही मानोगे तुम?
अरे तुम क्या जानो, ये सब तुम्हारी समझ से परे है शेयर बाजार।
अरे अच्छा ही है, कम से कम पैसे डुबो तो नहीं रहा मैं।
बढ़िया है। मैं बताऊं, जितनी बार बाजार गिरा है मैंने खूब पैसा लगाया है। अब जब तेजी आएगी तो फटाफट पैसा दो गुना तीन गुना होगा, समझे लल्लू?
मतलब अब तुम दिन में भी सपने देखने लगे हो? अच्छा, तुम जो ब्लू चिप स्टॉक्स में पैसा लगाए बैठे हो, I T C, H U L, H D F C bank, H D F C life, इनमें कितना कमा लिया तुमने? हो गया पैसा दुगना है?
अरे सब होगा, वो तो रूस यूक्रेन पर चढ़ाई नहीं करता तो मार्केट अभी भी कुलाचे मार रहा होता।
अरे लड़ाई ही नहीं भैया, क्रूड की तेजी ने भी बाजार का तेल निकाल दिया बाबा। एक सौ बीस डॉलर का दाम समझते हो? एक सौ बीस।
अरे वो भी लड़ाई की वजह से ही चढ़ रहा है। इधर जंग खत्म हुई तो क्रूड भी ठंडा हो जाएगा।
ऐसा नहीं है गुरु, बाजार तो पिछले साल अक्टूबर से गिर रहा है, झूठे पुलिंदों से नहीं चलेगी ये गाड़ी।
अरे तो गिर गया था तो जनवरी में फिर चढ़ भी तो गया था, अट्ठारह हजार तीन सौ पर पहुंच गया था निफ्टी।
अच्छा एक बात बताओ, ये जो बाजार है ये तो विदेशी निवेशक चलाते हैं ना, अब वे क्यों भाग खड़े हुए?
अब भाग गए तो भाग गए, और हाँ, उनके बूते खाली नहीं टिका है बाजार।
अच्छा, लगातार छह महीने से एफ आई आई निकाल रहा है पैसा। अक्टूबर से अब तक दो लाख करोड़ रुपए से ज्यादा के शेयर बेच चुके हैं तुम्हारे विदेशी निवेशक। दो हज़ार आठ की क्राइसिस से भी ज्यादा बड़ी है ये निकासी। पता है, तुम्हारे विदेशी कद्रदान बाजार की पीक में माल बनाकर निकल लिए और बाजार में फंस गए तुम जैसे बुद्धू।
तमीज से।
अरे माफ करना, थो, थो, थोड़ा गलती में इधर उधर इधर उधर हो जाता है।
ठीक है ठीक है। और सुनो, अब बाजार इन विदेशियों की मेहरबानी पे नहीं टिका है। हर महीने लाखों करोड़ों लोग डीमैट खाता खुला रहे हैं। अब रिटेल इन्वेस्टर दमदार हो गए हैं। और सुनो, घरेलू संस्थागत निवेशक यानी डी I I ने पिछले छह महीने में बाजार में एक लाख बयालीस हजार करोड़ रुपए लगाए हैं। बस हो गया बैलेंस।
अरे अगर बैलेंस हो जाता ना तो ये बाजार जो है वो औंधे मुंह जमीन पर नहीं पड़ा होता। गिरावट पर खरीदने वाले कहां चले गए चाचा, हैं? विदेशी निवेशक जान गए थे कि तुम्हारे बाजार की वैल्यूएशन ऊंची है, महंगाई ज्यादा है, ब्याज दरों का साइकिल घूम गया है, वो सब भाग गए।
अरे यार, ये जंग थमी, बस वैसे ही बाजार फिर से तेजी के घोड़े पे सवार हो जाएगा। अभी थोड़ा सुस्ता रहा है।
अरे ये जो विदेशी थे ना, यही थे तेजी का घोड़ा, और ये घोड़ा अब भाग गया है गुरु। अब पीटते रहो मरा हुआ सांप। और जान लो, ये जो लड़ाई हुई है ना, उससे कंपनियों के प्रॉफिट पर असर दिखना शुरू हो जाएगा बहुत जल्दी। आने दो तिमाही के नतीजे, प्रॉफिट और मार्जिन दोनों की बैंड बजी गई समझो।
अरे तुमसे ज्यादा दुखियारा मैंने नहीं देखा अपने जीवन में। भाई तुम लगाते रहो एफ डी में पैसा, तुम पांच परसेंट ही डिजर्व करते हो।
गुरु कम से कम हाथ तो हार है ना, तुम्हारे हाथ तो पांच टका भी नहीं लगने वाला।
अरे मेरे गुरु राकेश झुनझुनवाला हैं, लंबे वक्त के लिए पैसा लगाता हूँ और देखना एक दिन मैं रईस हो जाऊंगा और तुम साइकिल पर घूमते नजर आओगे।
हाँ गुरु, और जो ये तेल का जो हाल चल रहा है ना, उसमें तुम्हारी मर्सिडीज भी जो है वो घर पे जंग खाएगी। घूमोगे तो तुम भी साइकिल पर ही। <laughs>